हेलो एस्पिरेंट, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि UPPSC 2021 की फाइनल जो है कि रिजल्ट आ चुका है और बहुत सारे हमने छात्रों का marksheet देखा और उसी के क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम marksheet देखेंगे शिप्रा पांडे मैम की, जिन्होंने UPPSC 2021 के फाइनल रिजल्ट में फर्स्ट रैंक ला के डिप्टी एसपी के पर प्राप्त किया। और इनका जो है कि माध्यम जो था वो इंग्लिश माध्यम था और इन्होंने निबंध को जो है कि हिंदी में लिखा था। और जैसा कि आप सभी को पता होगा कि ये पहले साइंटिस्ट थी, फिर जो है कि समीक्षा अधिकारी बनी और फिर जो है कि फाइनली डीएसपी के पद पर जो है कि इनका चयन हुआ। और सबसे बड़ी बात इनकी ये रही है कि इनका ऑप्शनल में 200 से भी कम नंबर, मतलब ऑप्शनल इनका ज्योग्राफी था और ज्योग्राफी में एक सौ संतानवे नंबर होते हुए भी इन्होंने जो है कि डिप्टी एसपी का पद जो है प्राप्त किया। तो क्या रही ऐसी चीज़ें, तो इनका जो है कि जीएस में बहुत ही शानदार नंबर था, जीएस में था, तो जीएस के दम पे इन्होंने जो है कि अपना सिलेक्शन प्राप्त किया। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि किसी व्यक्ति का या किसी छात्र का ऑप्शनल कमज़ोर है तो उसका सिलेक्शन नहीं होगा तो ऑप्शनल चेंज कर देना चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको मौका मिलता है नंबर उठाने का जीएस में भी, तो आप जीएस में भी जो है कि नंबर उठा सकते हैं और सिलेक्शन ले सकते हैं। उसका सबसे अच्छा उदाहरण है शिप्रा पांडे मैम जी, जिन्होंने UPPSC 2021 में यह पद प्राप्त किया। चलिए तो आज हम marksheet इनकी देखते हैं। देखिए, जनरल हिंदी डेढ़ सौ में से 94 नंबर इनका था, एसए में डेढ़ सौ में से अट्ठासी नंबर था और जीएस के चारों पेपर जैसा कि UPPSC में 200 नंबर का होता है, तो जीएस फर्स्ट में 200 में से 110 नंबर, जीएस सेकंड में 200 में से 116 नंबर, जीएस थर्ड में 200 में से 103 नंबर और जीएस फोर में 200 में से 115 नंबर। अर्थात देखिए इनका जीएस के चारों पेपर में 100 प्लस नंबर है। इन्होंने UPSC भी दिया था, UPSC में भी इनकी जो है कि जो मार्किंग हुई थी या नंबर आए थे वो भी जो है कि जीएस के चारों पेपर में इनका 100 प्लस नंबर था। ठीक है, तो केवल जीएस के नंबर अगर आप मिलाएंगे तो 430 प्लस नंबर इनका जो है कि जीएस में बनता है। ठीक है, और, और ऑप्शनल में अगर हम बात करें तो ऑप्शनल के ज्योग्राफी के 200 फर्स्ट, फर्स्ट पेपर में 200 में से 91 नंबर, सेकंड पेपर में 200 में से 106 नंबर और इस तरह से इनका रिटर्न जो बना 1500 में से 823 नंबर बना। और पर्सनालिटी टेस्ट में देखिए इनको बढ़िया नंबर मिला है और पर्सनालिटी टेस्ट में 100 में से 71 नंबर इनको मिला। इस तरह से इनका टोटल जो फाइनल टोटल बना 1600 में से आठ सौ चौरानवे नंबर प्राप्त करके UPPSC के 2021 में जो है कि इन्होंने डिप्टी एसपी का रैंक प्राप्त किया और इनकी रैंक फर्स्ट थी डिप्टी एसपी में। Thank you.